अले फेंड्स, मैं स्ट्टर विकास वजी और आप देखने हैं चैनल अकाउंट्स गुरू और आज ये साल का आखरे दिन हैं और मैं आप सभी को विश्करना चाहूंगा नए साल की बहुत-बहुत शुक्कान मैं, हैपी न्यू येर और इस पूरे साल जो मैंने आभी 2018 हमने क बहुत प्यार, चाहे मैं बात करूँ अंबिसर में, हमने विजिट किया भवनेसर में, डिय भी या फिर DPS, अगर बात करें हम जैपुर की तो सेंट एंसलम स्कूल में, और हम बात करें हम बिहाद में तो लौड भुद्धा, और अगर बात करें हम बिट्स पिलाने की, तो बहुत ही में मेर बिट्स पिलेंस रहा और अगर बात करें हम जिंद की बात करें हरियाना के एंटीर में, तो वहां भी हमने ऑक्सवार ओं पूबिक स्कूल और ऐसे ही डेली के टॉप सारे स्कूल, तो उनसे ही टीचर्स का, उनसे ही प्रिंसिपर्स, बेरेमेंटर्स और मान देने के लिए और आशा करता हूं दोजान में इस भी बहुत अच्छा जाएगा तो आज इस वीडियो में मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने इस जो मैंने एक ट्रावलिंग लोगों से मिला लोगो देखा समझा लोगों के साथ मैंने टाइम स्पेंड किया तो कुछ ऐसी चीजे निकल किया ही जो मैं चाहना चाहूंगा शेयर करना चाहूंगा कि हम आने वले साल में इस पांच नए रिजलिशन को क्योंकि हमारा हम हमेशा आपने नियू यार के अंदर एक कस्टम है हम रिजलिशन को बनाते हैं और अफ कोस हम जानते हैं कि इतना इसको कॉंटीनिव कर पाते हैं बड़ देफिनेटलि इस में मैं पांच ऐसे रिजलिशन बदाना चाहूंगा कि जो कि लाइफ को भैतर करने में मदद गार होगा तो स्टार्ड करते हैं इस वीडियो में ऐसी कौन सी पांस वीजिशन साभ बनाएं जिसे 2019 और आनेवuais टाइम बहुत ही यादकर होगा और बहुत ही सु 누가 और बहुत ही happy और बहुत ही joyful रहेगा तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और अगे मैं कहना चाहूँगा बचो और यह वीडियो टीचर, स्टुडेंट्स, पेरेंट्स सभी के लिए है और अगर आपने यह हमारा चैनल एकाउंट्स को भी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज दू सब्सक्राइब और शे अगर आप हैपी नहीं है अगर आप हैपी है और सकस्सरों नहीं है तो अगर आपको सकस्स नहीं मिल पारी अगर आपको हैपिनेस नहीं मिल पारी अगर आपके रिलेशनशिप बहतर नहीं हो पा रहे या फिर कहीं फिनाइंशल प्रॉब्रम आ रही है आपको तो मैं कि जो आप हैं अगर आपको मुझे जज़ करना है आपकी पस्नाइटी के बारे में तो जो भी आपके आस्पास पांच लोग है उसका एवरेज निकाल ये जाए वो आप होंगे तो कहना चाहूंगा कि अगर अभी तब कोई रॉंग हैबिट है कोई भी हैबिट रॉंग हैबि बिता ही है टीचर्स और मेंटोर से भी कहना चाहूंगा अपनी प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए अगर कोई आपको नेगिटिव टी आपके आस्पास कोई नेगिटिव पीपल है और नेगिटिव फिला रहे हैं तो मैं कहना चाहूंगा 2019 मिल को सॉरी बोल दीजिए और जो प से लिखना चाहिए कि मेरा मकसद क्या है इस धर्दी पर आने का यानि बीग का जो शोचल एलिमेंट हम बन के आए हैं भवाने हमें बेजा है इतने हमने हमने पढ़ रखा है कि योनियों के बाद हम यहाँ है मेरा उद्देश यह क्या है क्या सिरफ मुझे अगर मैं बात करूँ पैसा कमाना या फैमिली को फैमिली के लिए अच्छे चीजे सुविधायम देना अच्छा घर खरीना और उसके बाद हम 60-70 साल के बाद उपर चले जाएं क्या यही मकसद है नहीं मुझे लगता है जो मे है क्या ट्रांस्फर्मेशन कि जो मेरी थोड़ी बाद नॉलेज है उससे मैं सामने वाले को ट्रांस्फर्म करूँ और बहतर बनाओ तो बेरा मिशन होना जी है कि बिंगा जो मुझे हुमन बिंग जो में मना के बेजा है मैं कैसे सुसाइटी को कंटीबूट कर सकता हूं मैं जो मैंने अब्सर्व करी है वो है वी नॉर्मली जज़ पीपल हम हमारा सारा टाइम अगर हम सुवे से राग देखें तो 75 परसन हमारा टाइम सिरफ लोगों को जज़ करने में चला जाता है कि वो ऐसा क्यों है उसने ऐसा मेरे साथ क्यों किया उसने मेरे फोन का रिप्लाई क्यों नहीं किया हां आज कल तो शोशल बीडियों यह भी टेंशन का विशे है कि अगर आपने वर्टसेप किया और दो निले टिक देख लिए देखने के बाद भी उसने आपको रिप्लाई नहीं किया तो आप उसको रूड बिहेविल मानते है या आप मानते है उसने मेरे बेश्ती कर दी अगर ऐसे फिलिंग आप में आ रही है तो मैं कहना चाओंगा कल से आप यह फिलिंग निकाल दीजिए लोगों को जच करना छोड़ दीजिए कि उसने मेरे बारे में ऐसा क्यों कहा वो मेरे बारे में यह फिलिंग क्यों रखता है और जितने भी confusion जितने भी अपस में relationships जो खड़ाब हो रहे हैं वो सिरफ इसकी वे से because हम judge कर रहे हैं और यह घरों में भी होता है, families में होता है, husband wife relationships में होता है, बच्चे और parents के बीच में होता है, teacher student के बीच में होता है कि हम बहुत जल्दी judge कर लेते हैं तो कहना चाहूंगा बच्चों कल से सभी को इस वीडियो को देख रहे हैं, please आज से हम judge करना बंद करेंगे, हमको merit पे और with positivity हम उनके साथ डील करेंगे, next बात करते हैं हमारा new version, मैं कहना चाहूंगा कल से, लोग एक नया version देखें आपका, because हम सब जानते हैं, बड़ी-बड़ी मोबाइल कंपनिया है, हर 6 मेले में या साल में एक नया model release कर देती है, मैं आप से पूछना चाहूंगा, आपने अपना नया version कब release किया, आपका नया बेटर वर्जिन कब आया, तो वो आपको देखना है कि ये 2019, लोग कहें, वाव, क्या person evolve हो के निपला है, 2019 में, यानि अपनी well-being के लिए, अपनी अपनी खुद क for success, लोग हैं, जो मेहनत तो करते हैं, बड़ success नहीं पाते हैं, और वो कमी है laser light focus की, आप सभी जानते है laser light focus का मतलब कि अगर आप lens को सूरज की नोशी दिखाएं, और continuous एक कागज पर दिखाएं, तो कागज में आगल जाती है, तो अगर आप success पाना चाते हैं, अगर आप क कहा कि कहीं कोई Google या Net से नहीं है, दिल से था, और दिल से में शेयर करना चाता है, जो भी नया साल हो, हम इस तरह से अपने आपको देखें, कि जो पास था, वो निकल चुका है, बड़ यस, definitely, नया साल, नई उमीदों के साथ आएगा, और नए mission के साथ आएगा, और definitely, जो म कोमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और थम सब कीजिएगा, अगर अप्छा लगा, और शेयर कीजिए अपने साथियों के साथ, ताकि वो भी अपना नया साल भेत डंग से शुआ कर सके, थैंक यू, मैं डॉक्तर विकास विजे, आप सभी को नया साल फिर मुबार्ण बार देता हूँ, थैंक्स अलाट